हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के यूट्यूब चैनल Finance Wala में। तो दोस्तों, काफ़ी सारे अपने दोस्तों की रिक्वेस्ट मेरे पास आ रही थी कि सर जो National Pension system है इसके हमने आपकी काफ़ी सारी वीडियोस देखी हैं, लेकिन हमें डिटेल में थोड़ा बताइए कि हमारा जो पैसा है nps में कहाँ कहाँ इन्वेस्ट होता है, किस किस सेक्टर में इन्वेस्ट होता है। तो इन सब चीज़ों को मैं डिटेल में आपको बताऊंगा इस वीडियो में। तो चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे सोशल मीडिया लिंक्स मिल जाएंगे, उनको ज़रूर से ज्वाइन कीजिएगा। प्लस दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, हो सकता है कि काफ़ी सारे आप जैसे दोस्त उनकी भी ये हेल्प हो जाए। ठीक है, तो nps के ऊपर हमने पूरी की पूरी डिटेल सीरीज़ बना रखी है, आप उनको भी देख सकते हैं। तो बिना आपका वक्त गंवाए हुए चलिए दोस्तों जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि जो nps में जो आपका कंट्रीब्यूशन होता है वो कहाँ कहाँ पे इन्वेस्ट होता है। तो दोस्तों जो भी आप कंट्रीब्यूट करते हैं nps में वो तीन एसेट क्लासेस में डिवाइड हो जाता है बेस्ड ऑन रिस्क और रिटर्न्स। सबसे पहला एसेट क्लास ई, इसको इक्विटी कहते हैं, asset class C and asset class G. सबसे पहले हम देखते हैं एसेट क्लास ई क्या होता है। दोस्तों एसेट क्लास ई में क्या होता है कि जो आपका इन्वेस्टमेंट का कुछ पोर्शन होता है उसको इक्विटी मार्केट में डाला जाता है, मतलब कि शेयर मार्केट में डाला जाता है। इसको क्लासीफाई किया जाता है हाई रिटर्न हाई रिस्क। जैसे कि हमें पता है कि शेयर मार्केट में थोड़ा रिस्क ज़्यादा होता है, तो उस हिसाब से ज़्यादा रिस्क पे हमें इंटरेस्ट और रिटर्न ज़्यादा मिलता है। तो जो आप कंट्रीब्यूट करते हो उसका कुछ हिस्सा आपका इक्विटी मार्केट में डाला जाता है। दूसरा आता है क्लास सी। क्लास सी का मतलब होता है दोस्तों invested in fixed income securities. कुछ फिक्स्ड इनकम सिक्योरिटीज़ होती हैं जिनमें आपका कुछ पोर्शन आपके कंट्रीब्यूशन का डाला जाता है। इसको क्लासीफाई किया जाता है मीडियम रिटर्न मीडियम रिस्क। इसमें रिस्क इक्विटी के मुकाबले कम होता है, मीडियम रिस्क होता है और रिटर्न भी इक्विटी से कम मिलता है, मीडियम रिटर्न मिलता है। नेक्स्ट है दोस्तों एसेट क्लास जी। इसमें जो आपका इन्वेस्टमेंट पैसा होता है जो आपने कंट्रीब्यूट किया उसका कुछ हिस्सा गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ में डाला जाता है, जैसे गवर्नमेंट ऑफ india के बॉन्ड्स या स्टेट गवर्नमेंट के बॉन्ड्स, तो कुछ हिस्सा यहाँ पे डाला जाता है। इसको बोला जाता है लो रिटर्न लो रिस्क। जैसे कि गवर्नमेंट बॉन्ड्स में पैसा डाला जा रहा है तो वहाँ पे रिस्क कम है, तो इसलिए रिटर्न भी कम होगा। अब ये कैसे डिसाइड होता है कि आपके कंट्रीब्यूशन का कितना हिस्सा कहाँ डाला जाएगा, तो उसमें मेन फैक्टर आता है जब आप nps के लिए अप्लाई करते हो तो आपसे पूछा जाता है कि आप कौन सा ऑप्शन लेना चाहोगे। उसमें आता है एग्रेसिव मोड आता है, तीन मोड आते हैं। अगर आप एग्रेसिव मोड लोगे तो आप जो भी कंट्रीब्यूट करोगे उसका 75% हिस्सा जो होगा वो एसेट क्लास ई में डाला जाएगा और बाकी का हिस्सा डिवाइड करके कुछ हिस्सा सी में और कुछ हिस्सा जी में डाला जाएगा। वैसे ही तीन होते हैं, अग्रेसिव मोड, मॉडरेट मोड और लो रिस्क मोड। तो तीनों में क्या जो मॉडरेट मोड होगा उसमें क्या होगा, 50 परसेंट हिस्सा आपका अराउंड 50 परसेंट इक्विटी में डाला जाएगा, बाकी का जो हिस्सा होगा वो डिवाइड करके सी और जी में डाला जाएगा। और ऐसे ही जो लो जो लो रिस्क मोड होता है उसमें जो आपका ज़्यादा हिस्सा होता है seventy to seventy five percent के अराउंड, वो आपका एसेट क्लास जी में डाला जाएगा और बाकी बाकी का बचा हुआ हिस्सा सी और ई में डाला जाएगा। तो ये चीज़ें आपको वहाँ पे बताई जाती हैं। अगर आपकी एज अभी कम है, 20, 25, 30 साल है, तो आपको अग्रेसिव मोड चुनना चाहिए, सो दैट कि जब आपकी एज एज सिक्सटी के करीब होगी तो आपका अच्छा रिटर्न मिलेगा। और उसमें एक चीज़ और पूछी जाती है, ऑटो मोड और मैनुअल मोड। आपको हमेशा ऑटो मोड चुनना है, उससे क्या होगा कि जैसे जैसे आपकी एज बढ़ती जाएगी आपका जो कंट्रीब्यूशन है उसका हिस्सा ऑटोमेटिकली इक्विटी में कम करके बाकी जगह पे सी और जी में बढ़ाते जाएंगे, सो दैट कि आपका जो रिस्क पैटर्न है वो लास्ट तक कम हो जाए। ठीक है दोस्तों, तो ये था पूरा का पूरा इसका आपका इन्वेस्टमेंट का कि आपका पैसा कहाँ कहाँ कैसे कैसे इन्वेस्ट होता है। तो वीडियो अच्छी लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नई वीडियो में नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।